नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परीची दोस्तों पस्तित हूँ आप सभी की सेवा में कुछ एक बहद ही महतोपूर्ण जानकारियों को ले करके जहां दोस्तों अक्सर आप देखते हैं कि हमारी लाइफ में सबसे बड़ा प्रोब्लिम क्या होता है जब हमारे बाल ज लगता है यानि कि गिरने लगता है कई लोगों के बाल बेरुक कई लोगों के बाल रुखे हो जाते हैं यानि कि तूटते हैं बहुत ज्यादा जढने लगते हैं उनको प्रोब्लिम होती है नहीं समझ में आता है कि इसमें क्या करें और सही दवा क्या होगी इसके लिए तो पॉल्यूशन की वज़े से बाल खराब हो जाते हैं हमारे सही देख रेक नहीं हो पाती है या फिर डैंडर बहुत ज़्यादा हो जाते हैं बालों में तो ही प्रोब्लेम होती है healthy बाल जो भी होता है उसके लिए protein बहुत जरूरी होता है हमारे शरीर में क्योंकि बाल जो है protein उनको बहुत ज्यादा मातरा में चाहिए होती है तो इसलिए आज हम आप सभी के लिए यह औश्रा धिलाए हैं इसमें आपको चाहिए होगा तोराई करना क्या है आपको विधी पे ध्यान दीजे ढंग से करना कि आपको कि तुरई के छोटे-छोटे टुकड़े कर लेने हैं आपको बिना छिलका उतारे उसको केवल धोना है पानी में आपको और उसको छोटे-छोटे टुकड़े में काट लेना है फिर इन टुकड़ों को आप चार दिनों तक लिए रख दिजै शीशी में बंद कीजिए चार दिन रहने दीजिए नारियूल का वैल इतना डालना है कि उसमें ये आराम से जो चुण आपने डाला वो भिंग जाए गिला हो जाए इसके बाद आपको क्या करना है चार दिन बाद इस मिश्टन को आपको निकालना है और पानी में डालके आपको इसे उबालना है जब ये अच्छे से उबल जाए तो इसे च्छान करके इसका पानी ले लीजे वो इसी से आपको क्या करना है अपने सर में मालिश करनी है हरुज मालिश करते वक्त ध्यान रखें कि आपको फिं गर से बालों की मालिश करनी है जिसकी वज़ा से बाल तूटेंगे नहीं और बहुत ही हेल्दी ग्लोविंग मजबूत होते जाएंगे कुछ एक दिनों तक क्यूंकि तोरई में विटामिन C, कार्बोहाइटरेट, प्रोटीन सारी ये उपलब्ध होती हैं जिनकी वज़ा से ब बना लिए उसके लिए लेकिन इसके साथ साथ तोरई का आप सबजी के रूप में भी इस्तेमाल जरूर करें खाने में इस्तेमाल करेंगे तो इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं खास करके गर्मियों के मौसम में तो ये बेहधी फायदे मौंद और लाफकारी सावित होता है आप सभी के लिए तो दोस्तों ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए तोरई के फायदों से रिलेटेड अगली बार हमाप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और बेहधी महत्तों पूर्ण जानकारीओं को लेकर के तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्त प्रादों